और यह कोई नई चीज नई है कि हमको नई चीज मिल रही है हम तो मंत्रीपद मिला उसको दो साल निभाए एक सो चालिस करोड जो आवादी है वो प्रधान मंत्री जी का ही न परिवार है उन्हीं की देखरेक में फल फुल रहा है कि कांग्रेश जो काम कर रही है अपने नेताओं के साथ और तो उसका नतीजा उसको मिल रहा है अभी तक हमको एथेंटिक जैसे राजभावन से कोई सूचना या मुक्यमंत्री आपिस से ऐसी सूचना भी नहीं आई है परन्तु जो सुनने को मिल रहा है कि पांच बजे सपत ह होगी कैसा अनुभाव है क्या कुछ तयारिया है किस तना की चीज़े रहेंगे हैं देखे हम जैसे पहले थे आज भी है कल भी रहें और यह कोई नई चीज नहीं है कि हमको नई चीज मिल रही है हम तो मंत्रीपद मिला उसको दो साल निभाए अपने कर्टब को जो गरीब क गमजूर वंची सोच्टों की मदद करते रहे उससे जब हम रिजाइन दे करके चलेगे कुछ बिंदूओं को ले करके तो उससे बहुत हमकोव नहीं है कि हम मंत्री बन रहे हैं हमारा एक लक्ष है गरीबों की सेवा वंची सोच्टों की सेवा पिछड़े दलित वंची के उनको जागरित करना कि जागो तभी सवीरा है आप अपने हक के लिए लड़ो सिक्षा स्वास्त रोजगार नवकरी के लिए आप लड़ो समाज में अमन्चैन भाईचारा के लिए लड़ो इसके लिए हम उनको बराबर प्रेडित करते रहते हैं हमारे तरफ से कोई डिमांड नहीं है मुख्यमंत्री जी जिसको जो जो लोग विस्तार में सामिल होंगे जो भी विभाग जिसको देंगे और यह तो बाबा साथ डाक्टर मेटकर ने कहा है कि यह एक माध्यम है और जनता को लाग पहुचाने के लिए उसको कोई भी काम हमारे लिए कोई काम ना तो छोटा है ना बड़ा है हमारा जो लक्ष होता है कि सत्ता के माध्यम से बंची सोष्तों को जागरित करना उनको अधिकार के प्रती जागरू करना और अधिकार दिलना और उनके साथ में जूल करके रहना अब जनता से जुड़े हुए जो जुड़े हुए उसी से किया जा सकता पूरा 140 करों का जो देश है सभी मेरे परिवार वाले हैं मेरे भाई देखिए वो लालू जी बड़े नेता हैं अनुभवी हैं और उनसे बहुत कुछ हमने सीखा भी है पुरे देश की राजनीत में पुरे देश की राजनीत में एक मजी हुए खिलाडी थे और आज बेसक सक्ता से बाहर हैं लेकिन उन्होंने जो बात कही है तब उन्होंने अपनी विचार से जो कहा हो और हमारे देश के प्रधान मंतरी मानी नरेल मुदी जी ने जो बात कही है वो प्रधान मंत्री हैं, एक सो चालिस करोड जो परिवार है, उसके मालिक है, उनका परिवार है, उसकी देखरिक, उसकी खुसाहाली, उसकी सुरक्षा, उसको अधिकार, तो जिम्मेदारी तो मानि प्रधान मंत्री जी की है इस तंच के बाद लगतार जिसने भी बातेंटा पार्टी के बगए नेता है वो सब अपने ट्विटर हैंडल पर शोशल मीडिया पर नाम के आगे मोदी का परिवार लिखने लगे है तो अच्छी बात है एक सो चालिस करोड जो आवादी है वो परधान मंत्री जी का ही ने परिवार है उन्हीं की देखरेक में फल फुल रहा है एक बादा चावाल है का कॉंग्रेश गुज्रा कॉंग्रेश के दिगज नेता अरजुन मारेवाडिया ने स्टीफा दे दिया कांग्रेश जो काम कर रही है अपने नेताओं के साथ और तो उसका नतीजा उसको मिल रहा है नेताओं से न मिलना नेताओं से बात न करना उनकी बात को न सुनना ये सबसे बड़ा कारण है झाल